हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है IMAGEFORMATIONBETWEENTWOPARALLELPLANEMIRRORS। हमें पता है कि जब भी दो पैरेलल Plane Mirrors होते हैं उनके बीच में अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा होता है तो इन्फिनाइट इमेज का फॉर्मेशन होता है। अब कभी-कभी क्वेश्चंस में हमें ये पूछ लिया जाता है कि बताइए दो मिरर हैं, उसमें से मिरर वन और मिरर टू आपको दे दिया जाएगा और पूछ लिया जाएगा कि बताइए मिरर वन से टेंथ इमेज का फॉर्मेशन कहाँ होगा, उसकी पोजीशन बताएँ, उसकी डिस्टेंस बताएँ, मिरर वन से टेंथ इमेज की डिस्टेंस क्या होगी। या कभी-कभी आपको एक लंबी कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन मिल जाएगा जिसमें मान लो आपसे फिफ्टींथ इमेज पूछ ली, ट्वेंटी इमेज का फॉर्मेशन आपसे पूछ लिया गया। तो ऐसे क्वेश्चंस में जब ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो कैलकुलेशन बहुत टफ हो जाती है, बहुत लेंदी कैलकुलेशन हो जाती है, जिससे कि आपका टाइम बहुत ज्यादा कंज्यूम हो सकता है उस क्वेश्चन में। तो आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे ट्रिक डिस्कस करने वाले हैं, वो ट्रिक पढ़ने के बाद आपसे जो मर्जी इमेज का फॉर्मेशन, एनथ इमेज का फॉर्मेशन आपसे पूछ लिया जाए और आप आसानी से उस इमेज का फॉर्मेशन, उसकी डिस्टेंस, उसकी पोजीशन आराम से बता पाएँगे अगर आपने वो एक बार ट्रिक अच्छे से समझ ली तो। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले अपन डिस्कस करना चाहेंगे जो कि इस वीडियो में हमें काम आने वाले हैं। पहला पॉइंट है कि image distance from mirror is equal to the object distance from the mirror. किसी भी इमेज से, किसी भी इमेज की जो मिरर से डिस्टेंस है वो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस के बराबर होती है। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि एक मिरर से जो इमेज परफॉर्म हो रही है, एक मिरर से जो इमेज बन रही है वो दूसरे मिरर के लिए ऑब्जेक्ट की तरह काम करती है। ये बात हमें ध्यान में रखनी है कि एक, एक मिरर से इमेज बनी वो दूसरे मिरर के लिए ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगी। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। मान लो आपके पास ये इमेज, ये एक मिरर है, मिरर वन इसको नाम दिया है और यहां मिरर टू है। इन दोनों मिरर के बीच में एक ऑब्जेक्ट रख दिया गया है जिस ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस मिरर वन से टू मीटर है और मिरर टू से उसका डिस्टेंस फोर मीटर है। अब हमें पता है कि ये दोनों मिरर जो हैं इस ऑब्जेक्ट की इमेज परफॉर्म करेंगे। पहले बात करते हैं मिरर वन के लिए। मिरर वन से हमें पता है कि इस ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस, इस ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस मिरर वन से, मिरर वन से टू मीटर है। कितना है? टू मीटर। तो इसकी इमेज जो है वो मिरर वन बनाएगा टू मीटर पीछे, यहां कहीं, यहां इमेज बनाएगा और कितना डिस्टेंस होगा? दो मीटर का। तो इसको अपन I one बोल देते हैं। I one means कि इमेज वन है मिरर वन से। इधर जो भी इमेज लिखेंगे अपन वो मिरर वन से होंगी और इधर जो भी इमेज लिखेंगे वो मिरर टू से होगी। इसी तरीके से जो मिरर टू है वो भी इस ऑब्जेक्ट की इमेज बनाएगा और वो कितना दूर बनाएगा? फोर मीटर दूर, और उसको अपन बोल देंगे I one. I one mirror two की इमेज वन है। तो यहां पे फोर मीटर दूर इस मिरर के पीछे इमेज बन रही होगी। अब हमें पता है कि एक इमेज दूसरे, एक मिरर से बनने वाली इमेज दूसरे मिरर के लिए ऑब्जेक्ट की तरह काम कर सकती है। तो जैसे कि ये इमेज जो है जो मिरर वन ने बनाई है वो मिरर टू के लिए ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगी और मिरर टू को ऐसा लगेगा जैसे कि मेरे से फोर मीटर ये, टू मीटर ये और टू मीटर ये, तो टोटल कितना हो गया? यहां से अगर इस इमेज का डिस्टेंस देखोगे तो इस मिरर से टोटल डिस्टेंस हो गया एट मीटर। एट मीटर दूर मेरे से कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है ऐसा लगेगा मिरर टू को। तो ये इमेज परफॉर्म करेगा कहां पे, इमेज बनाएगा एट मीटर पीछे और यहां इमेज बनेगी मिरर टू से बन रही है इसको इसलिए इधर लिखा है और इमेज टू है इसलिए आई टू लिख दिया है। इसी तरीके से ये वाली इमेज जो है जो मिरर टू ने बनाई है पहली इमेज, वो भी मिरर वन के लिए ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगी और मिरर वन को ऐसा लगेगा जैसे मेरे से two metre plus four metre plus four metre, तो टोटल कितना हो गया टेन मीटर। यहां से देखो ये इमेज कितना दूर है मिरर वन से, टेन मीटर, तो ऐसा लगेगा मिरर वन को कि जैसे मेरे से टेन मीटर दूर कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है। तो ये इमेज बनाएगा कहां पे, टेन मीटर, टेन मीटर दूर, कहां पे, टेन मीटर दूर, और यहां पे इमेज बनेगी और इसको नाम दे देंगे अपन आई टू। आई टू क्यों नाम दे रहे हैं आप ध्यान से समझें इसको, क्योंकि ये मिरर वन की सेकंड इमेज है इसलिए इसको आई टू नाम दे दिया गया है। अब आप समझ पा रहे होंगे कि ये आई टू जो बनी है सर वो मिरर टू के लिए ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगी। मिरर वन की जो सेकंड इमेज है वो भी तो मिरर टू के लिए ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगी। तो ये ये जो आई टू है वो कितना दूर है, टेन प्लस टू प्लस फोर, तो मिरर टू से ये सिक्सटीन मीटर दूर है। कितना दूर है, सिक्सटीन मीटर दूर। तो मिरर टू इसकी इमेज बनाएगा सिक्सटीन मीटर पीछे और यहां कहीं इसकी इमेज बन रही होगी और उसको I three नाम दे देंगे क्योंकि मिरर टू से बनने वाली ये तीसरी इमेज है। इसी तरीके से ये जो आई टू बनी थी मिरर टू से वो भी तो मिरर वन के लिए ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगी और ये आई टू कितना दूर है, एट प्लस फोर प्लस टू, देखो मिरर वन से कितना दूर है ये I two, eight plus four plus two, तो कितना हो गया eight plus four twelve plus two fourteen metre दूर। तो मिरर वन से फोर्टीन मीटर पीछे एक इमेज परफॉर्म हो रही होगी, यहां कहीं इमेज बनेगी और इसको नाम दे देंगे I three क्योंकि ये मिरर वन की तीसरी इमेज है। इसी तरीके से आप समझ गए होंगे कि ये I three जो है वो मिरर टू के लिए, मिरर टू के लिए ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगी और इसकी इमेज यहाँ पे कहीं मिरर टू बना रहा होगा जिसको आप आई फोर बोलेंगे। फिर इस I three की इमेज मिरर वन बनाएगा पीछे की तरफ। ऐसा करते करते इन्फिनाइट इमेज का फॉर्मेशन होता है और आगे की तरफ इमेज बनती जा रही होती हैं। ये हमें बात पता है कि मिरर वन और mirror two infinite image perform करेंगे। और ये भी बात हमें पता है कि दो पैरेलल मिरर के बीच में जब ऑब्जेक्ट रखा होता है तो उसकी इन्फिनाइट इमेज बनती है। बट देखो जैसे आप फोर्थ इमेज निकालोगे तो आपको देखो कितनी कैलकुलेशन टफ हो जाएगी, पूरे ये ऐड करने होंगे, पहले थर्ड इमेज निकालो फिर उसमें से आप क्या करो, देखो कि मिरर वन से कितना दूर है, मिरर टू से कितना दूर है, फिर कैलकुलेशन करके आप आगे लिखोगे। और अगर यही समझो अगर आपसे आप टेंथ इमेज पूछ ली जाए तो कैलकुलेशन कितनी टफ हो जाएगी। तो इसकी ट्रिक हम देखते हैं कि ट्रिक के थ्रू अपन कैसे याद रख सकते हैं और कैसे अपन कैलकुलेशन आसानी से कर पाएंगे। तो चलो शुरू करते हैं, ट्रिक स्टार्ट करते हैं। पहले आपको लिखना होता है मिरर वन और इधर लिखना होता है मिरर टू, या मिरर वन लिख लिया और इधर लिख लिया मिरर टू। फिर अपने को मिरर वन और मिरर टू से बनने वाली पहली पहली इमेज लिखनी है, क्योंकि हमें पहली इमेज तो देखते ही पता चल जाएगा कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस जितना है उतना इमेज डिस्टेंस होगा। तो पहली पहली इमेज तो हमें देखते ही पता चल जाएगा कि ये टू मीटर है और ये फोर मीटर है, तो मिरर वन टू मीटर पीछे और मिरर टू फोर मीटर पीछे पहली पहली इमेज बना रहे होंगे। तो मिरर वन से पहली इमेज बनेगी टू मीटर पे और दूसरी इमेज बनेगी फोर मीटर पे। इधर यहां देखो आप, यहां जो भी इमेज हम लिखेंगे वो मिरर वन से बनने वाली इमेजेस होंगी और यहां इधर जो भी अपन इमेजेस लिखेंगे वो मिरर टू से बनने वाली इमेज होंगी। पहली पहली इमेज तो हमें देखते ही पता चल रही है और इससे भी पहली वाली इमेज हमें देखते ही पता चली और उसको हमने लिख दिया। दूसरी इमेज कैसे लिखनी होती है बिना कैलकुलेशन के, कैसे देखो ध्यान सुनना, बिना किसी रे डायग्राम से आप कैसे दूसरी इमेज लिखेंगे। आपको क्या करना होता है, एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान से सुने इस बात को कि यहां पे एरो लगाएं आप, इस तरीके से एरो लगाएं। जो मिरर वन की पहली इमेज है वहां से आपने एरो लगाया और उसमें एरो में आप ऊपर लिखेंगे दोनों मिरर के बीच का जो डिस्टेंस है वो, दोनों मिरर के बीच का डिस्टेंस कितना है सिक्स, तो प्लस सिक्स कर देंगे पहली इमेज में। जो मिरर वन से पहली इमेज बनी उसमें दोनों मिरर के बीच का डिस्टेंस ऐड करके यहां लिख देंगे, तो यहां कितना होगा टू प्लस सिक्स एट मीटर। तो मिरर टू से बनने वाली दूसरी इमेज एट मीटर पे होगी, जो आप देख भी पा रहे हैं यहाँ पे। इसी तरीके से मिरर टू से जो पहली इमेज बनी थी वहां एरो लगाया आपने और क्या करोगे उसमें दोनों मिरर के बीच का डिस्टेंस ऐड करोगे, तो पहली इमेज में दोनों मिरर के बीच का डिस्टेंस ऐड किया तो कितना आ जाएगा टेन मीटर। तो ये टेन मीटर जो है वो मिरर टू से दूसरी इमेज है। इसी तरीके से आप एरो लगाते जाएंगे और क्रॉस में एरो लगाना है, आपको ये ध्यान रखना है, क्रॉस एरो लगाने हैं और दोनों मिरर के बीच का जो डिस्टेंस है उसको ऐड करते जाना है और लिखना है। देखो तीसरी इमेज लिखते हैं, आपको समझ आएगी बात। टेन मीटर में से टेन मीटर में आप एरो लगाओ और क्या ऐड कर दो, दोनों मिरर के बीच का डिस्टेंस कितना है सिक्स। देखो टू और फोर दोनों मिरर के बीच का डिस्टेंस सिक्स है ना, इसलिए सिक्स ऐड कर रहे हैं। तो टेन प्लस सिक्स कितना हो जाएगा सिक्सटीन। तो ये देखो वन टू थ्री, ये थर्ड इमेज है मिरर टू से। देखो थर्ड इमेज मिरर टू से कितना था सिक्सटीन मीटर दूर। ऐसे ही अगर हमें मिरर वन से थर्ड इमेज लिखना हो तो आप क्या करोगे, जो मिरर टू की जो सेकंड इमेज है वहां एरो लगाओ और क्या ऐड कर दो सिक्स ऐड कर दो, तो यहाँ कितना आएगा, यहाँ आ जाएगा फोर्टीन। एट प्लस सिक्स कितना हो जाएगा फोर्टीन। तो ये मिरर वन से देखो फर्स्ट सेकंड और थर्ड इमेज, तो मिरर वन की थर्ड इमेज आ जाएगी फोर्टीन मीटर दूर, यहां पे आप उसको लिख देंगे। अगर आपको फोर्थ इमेज लिखनी हो तो आप क्या करोगे, फोर्टीन प्लस सिक्स कितना हो जाएगा ट्वेंटी। तो मिरर टू की जो फोर्थ इमेज यहां कहीं बन रही होगी, यहां पे इस जगह कहीं बनेगी, वो ट्वेंटी मीटर दूर होगी मिरर टू से।
इसी तरीके से अगर आप मिरर वन से आप फोर्थ इमेज लिखोगे तो 16 प्लस सिक्स करोगे और 22 आ जाएगी। यहाँ इस तरफ कहीं पे 22 मीटर दूर फोर्थ इमेज बन रही होगी। अगर आपको जो मर्जी इमेज लिखनी हो, अगर फिफ्थ इमेज लिखना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, एरो लगाना है और 22 में ऐड करना है, प्लस सिक्स यहाँ लिख देना है। ऐसे ही 20 में प्लस सिक्स ऐड करना है, यहाँ लिख देना है, तो मिरर वन की फिफ्थ इमेज हो जाएगी और इधर जो लिखोगे वो मिरर टू से बनने वाली इमेजेज होंगी। तो आपको क्या करना है, ट्रिक ध्यान से सुने फिर से, मिरर वन और मिरर टू लिखना है, पहली पहली इमेज लिख देना है, क्रॉस लगाना है और दोनों मिरर के बीच का जो डिस्टेंस है उसको ऐड करते जाना है और यहां लिखते जाना है क्रॉस में, इस तरीके से, ठीक है।